सद्‌गुरु, हम युवाओं का आजकल अपनी भावनाओं पर कम काबू होता है, तो जब हमारा कोई करीबी व्यक्ति या जिससे हमें प्यार हो, अगर वो हमें धोखा दे तो हम कैसे प्रतिक्रिया करें?
This girl is already heartbroken, eh?
इस लड़की का दिल अभी से टूट गया है। कोई आपको धोखा दे सकता है या आपको लगता है कि वे आपको धोखा दे रहे हैं क्योंकि आपको उनसे ऐसी उम्मीदें हैं जिन्हें पूरा करना नामुमकिन है। अगर वे अपनी मर्जी का काम करते हैं तो आप क्यों सोच रहे हैं कि उन्होंने आपको धोखा दिया है? वे अपनी मर्जी का काम कर रहे हैं, आपको इसका सम्मान करना चाहिए। अगर आप कहती हैं मैं उनसे प्यार करती हूं, अगर आप किसी व्यक्ति से प्यार करती हैं तो आप उन्हें वो करने देंगी जो वो करना चाहते हैं या उन्हें वो करना चाहिए जो आप उनसे करवाना चाहती हैं। ज्यादातर लोगों के लिए प्यार मतलब तुम्हें वो करना चाहिए जो मैं चाहती हूँ। नहीं नहीं, प्यार मतलब वो जो चाहे वो कर सकते हैं और हम उनसे प्यार करेंगे, है ना? आपको लगता है कि अगर मैं तुमसे प्यार करूंगी तो तुम्हें मेरी बात सुननी होगी। नहीं नहीं नहीं, अगर मैं आपसे प्यार करता हूं तो मैं चाहूंगा कि आप वो करें जिससे आपको खुशी मिलती है, है ना? आपको प्यार का कॉन्सेप्ट बदलना होगा।
मगर सद्‌गुरु, इस बारे में मेरा एक सवाल है। अगर हमारे करीबी लोग ऐसे रास्ते पर जा रहे हों जो उनके लिए अच्छा नहीं है और हम उन्हें सही रास्ते पर लाना चाहते हैं, इसीलिए हम उन्हें बता रहे हैं।
फिर आपको उनकी मां होना चाहिए था, क्योंकि मैं ये नहीं कह रहा हूं कि ऐसा कभी नहीं होता कि कोई गलत रास्ते पर जा रहा हो और आप उनके लिए कुछ करने की कोशिश करते हैं। मैं नहीं कह रहा हूं कि ये कभी सच नहीं होता, मगर आपको ये रुख नहीं अपनाना चाहिए कि कोई गलत है और आप उन्हें ठीक करने वाली हैं। वे वो कर रहे हैं जो वे करना चाहते हैं, है ना? वे जो करना चाहते हैं हो सकता है कि वो अभी उनके लिए फायदेमंद न हो, ये संभव है। मगर आपको ईमानदारी से देखना चाहिए कि क्या आप इसलिए शिकायत कर रही हैं क्योंकि ये उनके लिए अच्छा नहीं है या इसलिए क्योंकि वो आपके लिए अच्छा नहीं है। अक्सर यही सच होता है। ईमानदारी से इस पर गौर कीजिए। अगर ये आपके लिए अच्छा नहीं है मगर उनके लिए अच्छा है तो उन्हें वो करने दीजिए। लेकिन अगर वे खुद को नुकसान पहुंचा रहे हैं तो हाँ, फिर आपको दखल देने और अपनी पूरी कोशिश करने का हक है, मगर हमेशा नहीं। आप हमेशा किसी के जीवन में घुसकर उनके लिए कुछ नहीं कर सकते। अगर मुझे आपके जीवन में घुसकर आपके लिए कुछ करना है तो मुझे वो कमाना पड़ेगा, है ना? मुझे वो रिश्ता कमाना होगा जहां मैं आपके जीवन में दखल दे सकूं। अगर आप वो नहीं कमाते तो आप दखल नहीं दे सकते। तो अगर आप दखल नहीं दे पा रहे हैं तो आपको समझना चाहिए कि आपने वो नजदीकी नहीं कमाई है।
Closeness. <laughs>